Hello guys, welcome to Sonal's Lifestyle. तो गाइस, आज की मेरी रेसिपी है सोयाबीन Tacos। ये बनाना बहुत ही आसान है और बहुत ही कम टाइम में बन जाती है और खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है। तो चलिए वीडियो बनाना स्टार्ट करते हैं। होप आपको वीडियो ज़रूर पसंद आएगी। तो वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें और मेरे वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक एंड शेयर ज़रूर करें। बेल आइकन को ज़रूर दबाएँ तो आने वाली सारी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। Tacos के लिए मैंने सोयाबीन को एक घंटे के लिए सोक कर लिया था। इस निचोड़ के इसका पानी मैंने निकाल लिया है। अब इसको मैंने छोटे-छोटे टुकड़ों में तोड़ लिया है। मैंने इसको क्रश नहीं किया मिक्सी में, नहीं तो ये बिल्कुल पेस्ट बन जाता, तो इसलिए मैंने इसको हाथों से छोटे-छोटे टुकड़े कर लिए हैं। इसको टुकड़े मैंने इसलिए किया है कि जब Tacos बन जाएगा और ये मुंह में जब आएगा तो इसका एक अलग ही स्वाद आता है। तो यहाँ मैंने लिया है अदरक, लहसुन और काली मिर्च का पेस्ट। यहाँ मैंने दो तीन हरी मिर्ची को बारीक कट कर लिया था। यहाँ मैंने एक प्याज को बारीक कट किया है। यहाँ मैंने लिया है शेजवान सॉस। इस बाउल में मैंने लिया है एक चम्मच टमाटो सॉस, एक चम्मच विनेगर और एक चम्मच सोया सॉस। यहाँ मैं लिया रेगुलर नमक और यहाँ एक टमाटर को मैंने बारीक चॉप किया हुआ है। यहाँ मैंने कढ़ाई को गरम कर लिया, इसमें दो चम्मच तेल डाला। तेल गरम हो जाने के बाद मैंने इसमें डाला जीरा, हरी मिर्ची। इनके क्रैकल होने के बाद मैं मिलाऊंगी इसमें प्याज। प्याज को हमें गोल्डन ब्राउन होने तक भुनना है। तो लीजिए, हमारा प्याज गोल्डन ब्राउन हो चुका है। तो अब इस स्टेज में मिलाऊंगी टमाटर। टमाटर को हमें ओवर कुक नहीं करना है, बिल्कुल गलाना नहीं है इसे। सिर्फ एक मिनट तक टमाटर के साथ भूनेंगे। टमाटर भून चुका है हमारा, तो इस स्टेज में मिलाऊंगी मैं नमक, सारे sauces, soya sauce, chilli sauce, vinegar डाल दिया था। अब मैंने शेजवान सॉस ऐड कर दिया है। अदरक और लहसुन का पेस्ट भी मिक्स कर दिया है इसमें मैंने। इनको डाल के अच्छे से एक मिनट तक भूनेंगे। फ्लेम हमें हाई ही रखना है। अब मैं इसमें ब्रेक किए हुए और सोक किए हुए सोयाबीन डाल दूंगी। इसको डाल के हमें चार से पाँच मिनट तक भुनना है। फ्लेम लो कर लेंगे। चार से पाँच मिनट हो चुके हैं, अच्छे से भुन चुका है। अब मैं इस स्टेज में मिलाऊंगी धनिया पत्ती। धनिया पत्ती डाल के भी एक मिनट तक भुनना है। अब मैं मिलाऊंगी इसमें लाल मिर्ची पाउडर। लाल मिर्ची पाउडर डाल के भी एक मिनट तक भुनना है ताकि उसका कच्चापन ख़त्म हो जाए। अब हम आटा लगाएंगे। उसके लिए मैंने गेहूं का आटा लिया, आप चाहे मैदा भी ले सकते हैं। इसमें मैंने थोड़ा सा नमक मिलाया है। बहुत ही अच्छा हमारा डो बन के रेडी हो चुका है। तो अब मैं इसका मैंने हाफ लिया है, थोड़ा सा और ऐड कर देती हूँ।
अब मैं इसको बेलूँगी। मैंने इतनी बड़ी कटोरी ली है, इसे मैं इससे चार रोटियाँ बनाऊँगी। इसको यहाँ पर रख के ये हमारी रोटी कट चुकी है, इसको मैं हटाती हूँ। एक चार और रोटियाँ बना के रेडी करती हूँ। यह मैंने तवा गरम किया है। तवे पे जो रोटी मैंने कट किया था उसको डाल के हाफ बेक करना है, हाफ सेकना है, बिल्कुल अच्छे से ज़्यादा नहीं पकाना है। फ्लेम को थोड़ा हाई कर दिया है ताकि हमारी जो रोटियां हैं अच्छे से सिक जाएं। एक तरफ से हमारी रोटियां जो सिक गई हैं, बस हम गैस को बंद करते हैं। हमारी रोटियां रेडी हो गई। रोटी के ऊपर मैं लगाऊंगी मेयोनीज, इसके ऊपर अप्लाई करेंगे। देखिए कितना बढ़िया लग रहा है, देख कर ही बहुत ही बढ़िया लग रहा है। आप चाहे तो ऐसे भी रोटी के साथ इसको खा सकते हैं, अगर सब्जी खाने का मन नहीं करता है, इंस्टेंट आप सब्जी बनाइए और खाइए।
एक रोटी की स्टफिंग हो चुकी है। इसी तरह मैं बाकी सारी जो रोटियां हैं उनकी भी स्टफिंग करूँगी। स्टफिंग करने के बाद अच्छे से प्रेस कर देना है ताकि वो आपस में चिपक जाए। तवे को अच्छे से गर्म करने के बाद मैंने उसको ग्रीस कर लिया है। अब मैं सारे जो Tacos हैं उसको तवे पर प्लेस कर दूंगी और अच्छे से ऊपर से भी ऑयल लगा के उलट पुलट के अच्छे से सेक लूँगी। दबा दबा के सेकना है ताकि हमारी जो स्टफिंग है बिल्कुल चिपक जाए। तो देखिए हमारा जो Tacos है वो रेडी हो चुका है। तो आप भी बनाइए और एंजॉय कीजिए।